दोस्तों नमस्कार, मैं अमरेंद्र कुमार सिंह और आप देख रहे हैं MERI PATHSHALA। इस चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज इस न्यूज़ के माध्यम से देखते हैं कि भारत-रत्न 2019 में किसे किसे मिला है। हाल ही में देश के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी, समाज सेवी नानाजी देशमुख और गायक व संगीतकार भूपेन हजारिका को भारत रत्न देने का फैसला किया गया है। गौरतलब है कि भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। प्रमुख बिंदु क्या क्या है? यह सम्मान उन व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने देश के किसी भी क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किए हो, अपने अपने क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करते हुए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश का गौरव बढ़ाया हो। भारत रत्न कला, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में तथा किसी राजनीतिज्ञ, वैचारिक, वैज्ञानिक, उद्योगपति, लेखक और समाजसेवी को असाधारण सेवा हेतु व उच्च लोक सेवा को मान्यता देने के लिए भारत सरकार की ओर से दिया जाता है। सामाजिक कार्यकर्ता नानाजी देशमुख और प्रख्यात संगीतकार भूपेन हजारिका को मरणोपरांत इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। प्रणब मुखर्जी के बारे में क्या खास बातें हैं, चलिए जानते हैं। करीब पाँच दशकों तक देश की राजनीति में सक्रिय रहे प्रणब मुखर्जी देश के तेरहवें राष्ट्रपति रहे हैं। हालांकि पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दो बार राष्ट्रपति रहे, इसलिए वे इस पद पर आसीन होने वाले बारहवें व्यक्ति हैं। प्रणब मुखर्जी ने 25 जुलाई 2012 को राष्ट्रपति पद की शपथ ली। वह इस पद पर 25 जुलाई 2017 तक रहे। उन्नीस सौ चौरासी में प्रणब मुखर्जी वित्त मंत्री रह चुके हैं। नानाजी देशमुख 11 अक्टूबर 1916 को महाराष्ट्र के हिंगोली में जन्मे नानाजी देशमुख मुख्य रूप से समाज सेवी रहे हैं। 1980 में सक्रिय राजनीति से उन्होंने संन्यास ले लिया, लेकिन दीनदयाल शोध संस्थान की स्थापना करके समाज सेवा से जुड़े रहे। याद रखना है, दीनदयाल शोध संस्थान की स्थापना नानाजी देशमुख ने की थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्हें राज्यसभा का सदस्य बनाया गया और उसी साल समाज सेवा के लिए उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। नानाजी देशमुख का निधन 27 फरवरी 2010 को पंचानवे वर्ष की उम्र में चित्रकूट में हुआ था। अब जानते हैं भूपेन हजारिका के बारे में। भूपेन हजारिका गायक एवं संगीतकार होने के साथ ही एक कवि, फिल्म निर्माता, लेखक और असम की संस्कृति तथा संगीत के अच्छे जानकार थे। उनका निधन 5 नवंबर 2011 को हुआ था। उन्हें दक्षिण एशिया के सबसे नामचीन सांस्कृतिक कर्मियों में से एक माना जाता था।
अपनी मूल भाषा असमी के अलावा भूपेन हजारिका ने हिंदी, बांग्ला समेत कई अन्य भारतीय भाषाओं में गाने गाए। उन्हें पारंपरिक असमिया भाषाओं में गाने गाए। उन्हें पारंपरिक असमिया संगीत को लोकप्रिय बनाने का श्रेय भी दिया जाता है। पारंपरिक असमिया संगीत को लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसे दिया जाता है? भूपेन हजारिका को। हजारिका को पद्म विभूषण और दादा साहेब फाल्के जैसे पुरस्कारों से भी नवाजा गया था। भारत रत्न संबंधी कुछ महत्वपूर्ण तथ्य क्या है, चलिए जान लेते हैं। भारत रत्न देने की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। भारत रत्न देने की शुरुआत किसने की थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। उन्नीस सौ चौवन में सर्वप्रथम भारत रत्न सी राजगोपालाचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन को दिया गया था। सबसे पहले उन्नीस सौ चौवन में तीन लोगों को भारत रत्न दिया गया था, सी राजगोपालाचारी को, सर्वपल्ली राधाकृष्णन को और सी वी रमन को। उस समय केवल जीवित व्यक्ति को यह सम्मान दिया जाता था। 1955 में मरणोपरांत भी सम्मान देने का प्रावधान इसमें जोड़ दिया गया। मरणोपरांत सम्मान देने का प्रावधान कब जोड़ा गया? 1955 में। 1955 में। 2013 में पहली बार खेल के क्षेत्र में नाम कमाने वालों को भी भारत रत्न देने का निर्णय लिया गया और इसी कड़ी में क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को इस सम्मान के लिए चुना गया। 2013 में। याद रखना है, खेल के क्षेत्र में इस पुरस्कार को देने की शुरुआत की गई 2013 से। 2013 में सचिन तेंदुलकर के साथ वैज्ञानिक सी एन राव को भी भारत रत्न दिया गया। 2013 में सी एन राव को भी भारत रत्न दिया गया, जो कि एक वैज्ञानिक थे। भारत रत्न पाने वाले को भारत सरकार की ओर से एक प्रमाण पत्र और एक पदक मिलता है। एक प्रमाण पत्र और एक पदक। इस सम्मान के साथ कोई धनराशि नहीं दी जाती है। ध्यान रहे, इस सम्मान के साथ कोई भी धनराशि नहीं दी जाती है। इसे पाने वालों को विभिन्न सरकारी विभाग सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। किसी विशेष वर्ष में वार्षिक पुरस्कारों की संख्या अधिकतम तीन तक सीमित है। केवल तीन लोगों को ही भारत रत्न एक वर्ष में दिया जा सकता है। प्रधानमंत्री द्वारा भारत रत्न दिए जाने की सिफारिश राष्ट्रपति से की जाती है। भारत रत्न दिए जाने की सिफारिश राष्ट्रपति से की जाती है प्रधानमंत्री द्वारा। इसके लिए कोई औपचारिक सिफारिश आवश्यक नहीं होती है।
भारत रत्न पाने वालों को महत्वपूर्ण सरकारी कार्यक्रमों में आमंत्रित किया जाता है। सरकार वारंट ऑफ प्रेसिडेंस में उन्हें जगह देती है। वारंट ऑफ प्रेसिडेंस का इस्तेमाल सरकारी कार्यक्रमों में वरीयता देने के लिए होता है। भारत रत्न विजेताओं को प्रोटोकॉल में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, पूर्व राष्ट्रपति, उप प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा अध्यक्ष, कैबिनेट मंत्री, मुख्यमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री और संसद के दोनों सदनों में विपक्ष के नेता के साथ बाद स्थान मिलता है। दोस्तों, ये था कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। आपने सीखा भारत रत्न क्या है और किसे दिया जाता है, किन किन क्षेत्रों में दिया गया 2019 में। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें और इससे वीडियो को दोस्तों को शेयर करें ताकि वे भी इसका लाभ उठा सकें। मिलते हैं एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।